दोस्तों, मनीष कश्यप को सुप्रीम कोर्ट की तरफ से बड़ी राहत मिली है। ये राहत CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने मामले पर सुनवाई करते हुए दी है। ये भी कहा जा रहा है मनीष कश्यप को आप भूले तो नहीं होंगे, हम उम्मीद करते हैं। मनीष कश्यप पर भ्रामक वीडियो शेयर करके सामाजिक सौहार्द बिगाड़ने का आरोप है। सीधे तौर पर आरोप है कि दो समुदायों को आपस में भिड़ाने की कोशिश की, फर्जी वीडियो शेयर की, फर्जी भ्रामक जो दावा है वो किया वीडियो शेयर करते हुए। बिहार के प्रवासी मजदूरों का मामला तो आपको याद होगा ही दोस्तों, वही मामला जो था उसी से मनीष कश्यप की कड़ी ऐसी जुड़ी कि फिर टूटने का नाम नहीं ले रही है। मनीष कश्यप ने बिहारी मज-, प्रवासी मजदूरों का भ्रामक वीडियो शेयर करते हुए तरह तरह के दावे किए थे दोस्तों, ऐसा उसके ऊपर आरोप है। बाद में आरोप ये भी लगा कि जो दावे थे वो भ्रामक थे, जिस वजह से बिहार पुलिस के सामने पहले उसने सरेंडर किया और उसके बाद तमिलनाडु पुलिस उसे गिरफ्तार करके ले गई। मामला तब गरमाया जब तमिलनाडु पुलिस ने मनीष कश्यप पर एनएसए लगा दिया। एनएसए यानी नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, रासुका। मामला जो है दोस्तों फिलहाल सुप्रीम कोर्ट पहुंचा हुआ है। इस मामले में CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने मनीष कश्यप को क्या राहत दी है, जिसकी चर्चा हर तरफ हो रही है, ये आपको इस खबर में हम बताएंगे। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जयंती झा और आप देख रहे हैं the Nation. मनीष कश्यप का मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा हुआ है। मनीष कश्यप ने सुप्रीम कोर्ट में CJI के आगे गुहार लगाई कि माय लॉर्ड प्लीज मुझे इधर उधर घसीटने की इजाजत ना दे। यानी मनीष कश्यप के खिलाफ अलग-अलग एफआईआर दर्ज है दोस्तों। इन सभी एफआईआर को एक साथ क्लब करने की मांग की गई थी और आप ये कह सकते हैं कि इस पूरे मामले में इस मांग को CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने मान लिया है और उन्होंने वो बयान भी दिया है जो आपको आगे हम बताएंगे। CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने क्या कहा है दोस्तों, आपको बताते हैं। मनीष कश्यप के वकील सिद्धार्थ दवे ने यह कहा कि माय लॉर्ड कृपया प्रोडक्शन वारंट के जरिए हमें यहां वहां घसीटने की इजाजत ना दें। यानी सीधे तौर पर उन्होंने प्रोडक्शन वारंट का उपयोग करने का यहां पर सीधे तौर पर मांग की और, अ, मनीष कश्यप के वकील ने यह कहा कि जिस तरह से उनको एक राज्य से दूसरे राज्य लेकर जाया जा रहा है उसकी इजाजत ना दी जाए। इस पर CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने मनीष कश्यप के वकील से पूछा कि मनीष कश्यप अभी कहाँ हैं। इस पर तमिलनाडु सरकार के वकील कपिल सिब्बल ने यह कहा कि वो अभी मदुरै की सेंट्रल जेल में बंद है। अब इसके ऊपर CJI डीवाई चंद्रचूड़ का यह कहना था, आदेश एक तरीके से उन्होंने दिया कि मनीष कश्यप को तमिलनाडु की जेल से किसी और जेल ना लेकर जाया जाए। वहीं अगर बात की जाएगी दोस्तों एनएसए लगाने की, तो उस पर भी CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने बड़ा कदम उठाया है। उन्होंने बिहार और तमिलनाडु सरकार को नोटिस भेजा है। तमिलनाडु सरकार से सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि आखिर मनीष कश्यप के खिलाफ एनएसए के तहत मामला दर्ज क्यों किया गया।
जब 21 अप्रैल को इस पूरे मामले की सुनवाई में CJI डीवाई चंद्रचूड़ को मनीष कश्यप के वकील ने यह बताया था दोस्तों कि मनीष कश्यप पर एनएसए लगा दिया गया है, तो वो भी चकित रह गए थे, यानी हैरान रह गए थे। और उन्होंने तमिलनाडु सरकार की तरफ से वकील जो पेश हुए हैं कपिल सिब्बल, उनसे उन्होंने पूछा CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने कि आखिर इस आदमी के खिलाफ ऐसा प्रतिशोध क्यों है, आखिर एनएसए क्यों लगाया गया। ये सवाल पूछने के साथ ही CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि हम सारी एफआईआरस को क्लब कर देंगे। अब आपकी जानकारी के लिए बताना चाहूंगी कि मनीष कश्यप के खिलाफ बिहार और तमिलनाडु दोनों राज्यों में तकरीबन छह मामले दर्ज हैं। पांच अप्रैल को मनीष कश्यप की गिरफ्तारी हुई थी दोस्तों। किस आरोप में गिरफ्तारी हुई है हमने शुरुआत में आपको बताया है। इसके बाद तमिलनाडु पुलिस ने मनीष को ट्रांजिट रिमांड पर लेकर उसके खिलाफ रासुका यानी राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, अंग्रेजी में जिसे एनएसए यानी नेशनल सिक्योरिटी एक्ट कहते हैं, इस एक्ट के तहत मामला दर्ज कर लिया। अब यहां मनीष कश्यप के वकील ने जिस प्रोडक्शन वारंट का जिक्र किया है दोस्तों, वो प्रोडक्शन वारंट होता क्या है ये भी आपको बता देते हैं, आपकी जानकारी में होना चाहिए। जनसत्ता ने खबर में लिखा है कि सीआरपीसी की धारा दो सौ सड़सठ में प्रोडक्शन वारंट का प्रावधान है। किसी मामले की जांच के दौरान आरोपी या अपराध के फैक्ट्स और परिस्थितियों से वाकिफ व्यक्ति का बयान दर्ज करने के लिए या अटेंडेंस लगाने के लिए प्रोडक्शन वारंट जारी किया जाता है। पुलिस सीआरपीसी की धारा दो सौ सड़सठ के तहत संबंधित न्याय क्षेत्र या आपराधिक अदालत से प्रोडक्शन वारंट के लिए संपर्क कर सकती है। इसी प्रोडक्शन वारंट की बात यहां पर हो रही है। यानी ये कहना गलत नहीं होगा कि मनीष कश्यप को थोड़ी ही सही मगर राहत जरूर मिली है। एनएसए लगाने का मामला सुप्रीम अदालत में गया दोस्तों, और सुप्रीम अदालत को भी नहीं पच रहा है, CJI डीवाई चंद्रचूड़ को भी नहीं पच रहा है कि आखिर एनएसए क्यों लगाया गया है। राष्ट्रीय सुरक्षा कानून जैसा गंभीर एक्ट, इसके तहत मामला क्यों दर्ज किया गया मनीष कश्यप के खिलाफ, ये कहीं ना कहीं सवाल जो है CJI डीवाई चंद्रचूड़ द्वारा उठाया गया है। लेकिन जब सुनवाई हुई तो कपिल सिब्बल ने भी अपना पक्ष रखा था दोस्तों। जब CJI डीवाई चंद्रचूड़ ने कहा कि आ, उन्होंने जब सवाल पूछा कि आखिर तमिलनाडु की सरकार ने इस तरीके से एनएसए क्यों लगाया है मनीष कश्यप के खिलाफ, तो कपिल सिब्बल का कहना था कि मनीष कश्यप के 60 लाख फॉलोअर्स हैं, वो एक राजनेता है, उसने चुनाव लड़ा हुआ है, वो कोई पत्रकार नहीं है। तो कपिल सिब्बल साफ कह चुके हैं मनीष कश्यप कोई पत्रकार नहीं है, राजनेता है, उसके खिलाफ इस तरीके से अगर एनएसए लगाया जा रहा है तो इस पर सवालिया निशान नहीं खड़े होने चाहिए। कहीं ना कहीं ये कहने की कोशिश उन्होंने की, लेकिन ये शब्दों में उन्होंने नहीं कहा दोस्तों। इन तमाम दलीलों के बावजूद फिलहाल मनीष कश्यप पर माननीय सुप्रीम कोर्ट और माननीय CJI डीवाई चंद्रचूड़ का क्या कहना है ये आपको हमने बता दिया है। मनीष कश्यप के लिए ये राहत की खबर हो सकती है दोस्तों। बाकी इस खबर पर आपकी राय क्या है, आप क्या सोचते हैं, या आप हमें कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। फिर मुलाकात होगी आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।